गुड इवनिंग बच्चों, आज हम लोग ऑप्टिक्स का लेक्चर नंबर 20 पढ़ेंगे। इसमें हम लोग एप्लीकेशंस ऑफ टीआईआर पढ़ेंगे, यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन अर्थात पूर्ण आंतरिक परावर्तन के अनुप्रयोग। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के तीन अनुप्रयोग हैं। सबसे पहला पॉइंट है ऑप्टिकल फाइबर। सबसे पहला एप्लीकेशन क्या हो गया? Optical fibre. Applications of TIR. TIR का पूरा नाम है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। इसको हिंदी में कहा गया पूर्ण आंतरिक परावर्तन। एप्लीकेशन को क्या कहा गया? उपयोग या अनुप्रयोग। पहला एप्लीकेशन है ऑप्टिकल फाइबर अर्थात प्रकाशिक तंतु। प्रकाशिक तंतु क्या है? ऑप्टिकल फाइबर उच्च गुणवत्ता वाले कांच या क्वार्ट्ज की बनी एक पतली नली होती है। ऑप्टिकल फाइबर क्या है? हाई क्वालिटी ग्लास का बना होता है। हाई क्वालिटी ग्लास को ही क्वार्ट्ज कहते हैं। तो ऑप्टिकल फाइबर क्या है? उच्च गुणवत्ता वाले कांच या क्वार्ट्ज की बनी एक पतली ट्यूब होती है, पतली नली होती है। पतला सा ट्यूब होता है, एकदम पतला, जितना पतला आपका हेयर है एकदम बाल के समान पतला होता है। तो ऑप्टिकल फाइबर क्या है? यह एक पतला सा ट्यूब है, थिन ट्यूब, थिन ट्यूब है, पतला ट्यूब है। ऑप्टिकल फाइबर क्या है? एक पतला ट्यूब है जो किस चीज का बना होता है? Made of high quality glass और क्वार्ट्ज। उच्च गुणवत्ता वाले कांच या क्वार्ट्ज की बनी एक पतली नली होती है, एक पतला ट्यूब होता है या एक पतली नली होती है, जिसकी रेडियस बहुत कम होती है, टेन पर पावर माइनस सिक्स मीटर अर्थात वन माइक्रोमीटर। ये जो ऑप्टिकल फाइबर होता है ये बहुत पतला फाइबर होता है, ये बहुत पतला नली होता है, जिसका रेडियस, ये जो रेडियस है आर, इसका त्रिज्या आर वन माइक्रोमीटर के आसपास होता है, यानी टेन पर power minus six metre. Optical fibre उच्च गुणवत्ता वाले कांच या क्वार्ट्ज की बनी एक बहुत ही पतली नली होती है, जिसकी त्रिज्या काफी कम होती है, वन माइक्रोमीटर यानी टेन पर पावर माइनस सिक्स मीटर के आसपास होती है। यह दो पार्ट से मिलकर बना होता है। सबसे भीतर वाले पार्ट को कहते हैं कोर और बाहर वाले पार्ट को कहते हैं क्लैडिंग। कोर को हिंदी में कहा गया क्रोड, क्लैडिंग को कहा गया आच्छद। तो कोर और क्लैडिंग इसी से मिलकर बना होता है ऑप्टिकल फाइबर। ऑप्टिकल फाइबर एक बहुत पतला ट्यूब होता है, ऑप्टिकल फाइबर एक बहुत ही पतला नली होता है, लेकिन इसको अगर जूम करके देखें तो थोड़ा बड़ा करके दिखा रहे हैं इसको।
ये जो <clears throat> बाहर वाला हिस्सा है, ये वाला और ये हिस्सा, इसी को क्लैडिंग कहा गया। ये बाहर वाले हिस्से को क्या कहा गया? क्लैडिंग। ये भी हिस्सा क्या कहलाया? क्लैडिंग। ऊपर से जो परत होता है, ये वाला परत और ये वाला परत, ऊपर का जो बाहरी परत है उसको कहते हैं क्लैडिंग, और भीतर वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, इसको कहा गया कोर। यानी ऑप्टिकल फाइबर में दो पार्ट होता है, इनर पार्ट को हम कोर कहते हैं, यानी भीतरी हिस्सा को कोर कहते हैं, और आउटर लेयर जो होता है, बाहरी हिस्सा, उसको कहा गया क्लैडिंग। क्लैडिंग हो गया आउटर पार्ट, आउटर पार्ट यानी बाहरी हिस्सा, कोर हो गया इनर पार्ट यानी अंदर वाला हिस्सा। ये डेंसर मीडियम होता है और क्लैडिंग क्या होता है? रेयरर मीडियम होता है। अर्थात कोर का refractive index mu core is greater than mu cladding, इसका मतलब कोर का अपवर्तनांक, कोर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अधिक होता है क्लैडिंग से। इसका मतलब अंदर में जो कोर है यह डेंसर होता है और बाहर में जो क्लैडिंग है वो रेयरर मीडियम होता है। ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर काम करता है? It works on the principle of total internal reflection. यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है। यहां से आपके काफी सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा जाता है, ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ऑप्टिकल फाइबर पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के प्रिंसिपल पे काम करता है। दूसरा, ऑप्टिकल फाइबर की त्रिज्या किस ऑर्डर में होती है? तो इसकी त्रिज्या काफी कम होती है, माइक्रोमीटर के ऑर्डर में होती है, यानी टेन पर power minus six metre. Optical fibre किस पदार्थ का बनता है? ऑप्टिकल फाइबर उच्च गुणवत्ता वाले कांच या क्वार्ट्ज इसी पदार्थ का बनता है। ऑप्टिकल फाइबर में दो पार्ट होता है, अंदर वाले हिस्से को कोर कहते हैं और बाहर वाले हिस्से को क्लैडिंग कहते हैं। अंदर वाले हिस्से को क्रोड और बाहर को आच्छद। कोर का अपवर्तनांक क्लैडिंग से अधिक होता है, यानी कोर डेंसर मीडियम होता है और क्लैडिंग रेयरर मीडियम होता है। ऑप्टिकल फाइबर का क्या यूज है, पहले देखते हैं यह किस तरह काम करता है, फिर इसका यूज हम लोग सीखते हैं। ऑप्टिकल फाइबर के अंदर जैसे ही लाइट को भेजा जाता है, ये मान के चलिए ऑप्टिकल फाइबर है, इसके अंदर प्रकाश जैसे ही जाती है तो अंदर में देखिए ये कौन सा माध्यम है, ये डेंसर मीडियम है, और ये लाइट किधर जाना चाह रहा है, क्लैडिंग में। लाइट कोर से निकल के किसमें जाना चाह रहा है, क्लैडिंग में। तो जब लाइट डेंसर से रेयरर में जा रहा है, और मान के चलिए आई का वैल्यू थीटा सी से अगर अधिक होगा, ध्यान से देखिए ये जो सरफेस है यही है इंटरफेस, इसके ऊपर का हिस्सा क्या है, क्लैडिंग, और नीचे का हिस्सा क्या है, कोर। नीचे में कोर है, ऊपर क्लैडिंग है, नीचे डेंसर है, ऊपर रेयरर है। तो जब लाइट सघन माध्यम से विरल में जाना चाहेगा और आई का वैल्यू अगर थीटा सी से बड़ा होगा तो यहाँ पर टी I R होगा।
फिर यहाँ पर अगर आई का वैल्यू थीटा सी से अधिक हो गया तो फिर यहाँ से टी आई आर होगा, फिर यहाँ पर टी आई आर होगा। इस तरह करके लाइट कई बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, प्रकाश का कई बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। लाइट यहाँ से रिफ्लेक्ट हुआ यहाँ पर आया, यहाँ से रिफ्लेक्ट हुआ यहाँ आया, यहाँ से परावर्तित होकर यहाँ आया, यहाँ से परावर्तित, ऐसे बार बार पूर्ण आंतरिक परावर्तित होते होते अंततः प्रकाश क्या होता है, इस ट्यूब के बाहर निकल जाता है। तो जैसे ही कोई इंसिडेंट रे, जैसे ही कोई आपतित किरण इस फाइबर के अंदर घुसती है, इस नली के अंदर घुसती है, तो उसका पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, जिसके कारण वो बार बार परावर्तित होकर क्या होता है, अंततः बाहर की ओर निकल जाता है। ये निर्गत प्रकाश है, इमरजेंट रे है, निर्गत किरण। अच्छा, आपतित किरण की तीव्रता अगर 100% है तो निर्गत किरण की भी तीव्रता 100% होगी, क्योंकि आपने पढ़ा था कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन में जो <clears throat> परावर्तित प्रकाश होती है उसकी तीव्रता आपतित प्रकाश के बराबर होती है। तो यहाँ पर अगर आपतित प्रकाश की तीव्रता 100% है तो परावर्तित प्रकाश की भी तीव्रता 100%। अगर इंसिडेंट लाइट की इंटेंसिटी 100% है तो यहाँ से जो रिफ्लेक्ट हुआ इसका भी 100% होगा, इसका भी 100% होगा, इसका भी 100% होगा। इसका मतलब लाइट की इंटेंसिटी घटती नहीं है, एज it is जो इंटेंसिटी इंसिडेंट लाइट का है वही इंटेंसिटी इमरजेंट लाइट का है। क्लियर है? यहां पर ऑप्टिकल फाइबर के अंदर लाइट कैसे चलता है, कैसे चलता है, बार बार क्या होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अंदर वाला हिस्सा डेंसर है और बाहर वाला जो लेयर है वो रेयरर है। लाइट डेंसर से रेयरर में पास कब करेगा, जब आई की वैल्यू थीटा सी से कम होगी। नीचे डेंसर है, ऊपर रेयरर है, तो जब आई का वैल्यू थीटा सी से कम होगा तो लाइट डेंसर से रेयरर में चला जाएगा। आई का वैल्यू थीटा सी के बराबर होगा तो लाइट ऐसे टच करके जाएगा। लेकिन अगर आई का वैल्यू थीटा सी से अधिक होगा तो यहाँ पर टी I R होगा। यही चीज होता है। यहाँ पर देखिए कोर कैसा मीडियम है, डेंसर, और क्लैडिंग कैसा मीडियम है, रेयरर। तो लाइट जब डेंसर से रेयरर में जाना चाहता है तो यहाँ पर आई का वैल्यू थीटा सी से अधिक होने के कारण क्या हो जाता है, टी I R. फिर यहाँ पर आई का वैल्यू थीटा सी से अधिक होने के कारण T I R, T I R, T I R. तो बार बार टी I R होने की वजह से फाइनली लाइट क्या होता है, इस फाइबर के बाहर निकल जाता है। ठीक है, यहां पर भी आप समझ सकते हैं, ये अंदर वाला हिस्सा है कोर, और ये जो आउटर लेयर है यहां पर और यहां पर, इसको क्या कहेंगे, क्लैडिंग। यहां पर जैसे ही रे अंदर प्रवेश करता है, यहां पर एंगल ऑफ इंसिडेंस आई का वैल्यू थीटा सी से अधिक होने के कारण क्या होगा, टी I R. फिर यहां पर आई का वैल्यू थीटा सी से अधिक है तो क्या हो जाएगा, टी I R. फिर आई का वैल्यू थीटा सी से अधिक है तो क्या होगा, टी I R. तो बार बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है और अंततः प्रकाश क्या होती है, निर्गत हो जाती है, बाहर निकल जाती है। ये आपतित किरण है, ये निर्गत किरण है। तो निर्गत प्रकाश की तीव्रता आपतित प्रकाश की तीव्रता के बराबर होती है। ठीक है, इसमें लाइट का इंटेंसिटी घटता नहीं है। तो यह किस सिद्धांत पर कार्य करता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। ये ऑप्टिकल फाइबर क्या है, एक बहुत पतला ट्यूब होता है।
बहुत पतला ट्यूब होता है, इसका रेडियस माइक्रोमीटर, एक माइक्रोमीटर के आसपास होता है, टेन पर पावर माइनस सिक्स मीटर। यह उच्च गुणवत्ता वाले कांच या क्वार्ट्ज की बनी एक पतली नली होती है। यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। इसका देखिए यूज क्या है। ऑप्टिकल फाइबर का दो यूज है। पहला यूज है, अगर हमारे शरीर में, इंसान के शरीर के अंदर का कोई पार्ट अगर क्षतिग्रस्त हो जाए, कोई पार्ट डिफेक्टिव हो जाए, मान लीजिए इंसान के शरीर का अंदर वाला हिस्सा जैसे लीवर है, किडनी है, कोई भी पार्ट अगर डिफेक्टिव हो जाए तो उसको देखने के लिए ऑप्टिकल फाइबर का यूज डॉक्टर लोग करते हैं। तो यानी मेडिकल साइंस में ऑप्टिकल फाइबर का यूज होता है शरीर के अंदर वाले हिस्सा को देखने के लिए। मुंह के थ्रू ऑप्टिकल फाइबर को पेशेंट के पेट में घुसाया जाता है और अंदर का जो भी पार्ट डिफेक्टिव है उसका इमेज लिया जाता है, ठीक है। तो ऑप्टिकल फाइबर का पहला यूज मेडिकल साइंस में होता है, जिसमें ऑप्टिकल फाइबर को शरीर के भीतर घुसाया जाता है, इंजेक्ट किया जाता है, चाहे मुंह से घुसाया जाए या शरीर में के किसी हिस्से में छेद करके घुसाया जाए। और फाइबर को घुसाने के बाद अंदर में जो भी हिस्सा आपका क्षतिग्रस्त है या जो पार्ट डिफेक्टिव है उस पार्ट का इमेज लिया जाता है। तो मेडिकल साइंस में इसका यूज होता है शरीर के इंटरनल डिफेक्टिव पार्ट को देखने के लिए। साथ ही साथ टेलीकम्युनिकेशन में इसका इस्तेमाल होता है इलेक्ट्रिक सिग्नल को एक जगह से दूसरे जगह भेजने के लिए। ऑप्टिकल फाइबर चूंकि बहुत पतला फाइबर होता है तो ऑप्टिकल फाइबर का इस्तेमाल होता है वैद्युत संकेत यानी इलेक्ट्रिक सिग्नल को एक जगह से दूसरे जगह भेजने में, ठीक है। तो ऑप्टिकल फाइबर का दो यूज क्या हो गया? यूजेस ऑफ ऑप्टिकल फाइबर, पहला यूज हो गया to see the internal defective parts of the body, शरीर के अंदर क्षतिग्रस्त भाग को देखने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। दूसरा होता है to send electric signal from one place to the other, एक जगह से दूसरे जगह अगर इलेक्ट्रिक सिग्नल यानी वैद्युत संकेत को भेजना है तो इस फाइबर का इस्तेमाल किया जाता है। आपने देखा होगा जमीन के अंदर मोटा मोटा तार बिछाते हुए, ये टेलीफोन वाले लोग बिछाते हैं, तो जो टेलीकम्युनिकेशन डिपार्टमेंट के लोग हैं वो जमीन के नीचे ऑप्टिकल फाइबर बिछाते हैं और उसी फाइबर के मदद से फिर फोन कॉल्स जाते हैं, इलेक्ट्रिक सिग्नल जाते हैं। हमारे वॉइस कॉल्स जो होते हैं फोन के ऊपर, उसको इलेक्ट्रिक सिग्नल में कन्वर्ट किया जाता है और वही सिग्नल बनकर एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक भेजा जाता है। तो ऑप्टिकल फाइबर का दो यूज हो गया, एक तो शरीर के अंदर का क्षतिग्रस्त भाग देखने में इसका इस्तेमाल होता है, यानी मेडिकल साइंस में यूज होता है, और दूसरा टेलीकम्युनिकेशन में इसका यूज होता है इलेक्ट्रिक सिग्नल को एक जगह से दूसरे जगह भेजने में। चलिए, ये तो था ऑप्टिकल फाइबर। अब सेकेंड एप्लीकेशन पढ़ते हैं। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का तीन एप्लीकेशन है। पहला हो गया आपका ऑप्टिकल फाइबर, दूसरा है मिराज। मिराज को हिंदी में मरीचिका कहते हैं। ये मान लीजिए ग्राउंड है, जमीन, और यहां पर एक पेड़ है, ये दूर में खड़ा कोई व्यक्ति है। अब देखिए रेगिस्तान में क्या होता है, रेगिस्तान, रेगिस्तान को क्या बोलते हैं? डेजर्ट। डेजर्ट का मतलब रेगिस्तान। आप जानते हैं कि रेगिस्तान में बहुत गर्मी पड़ती है। गर्म होने से क्या होगा, पृथ्वी का सतह काफी गर्म होता है। पृथ्वी सतह के नजदीक का जो हवा है वो काफी गर्म होता है। गर्म हवा क्या होता है, हल्का होता है, अर्थात यह एक विरल माध्यम की तरह काम करता है। इसके ऊपर का हवा, जो जो हम पृथ्वी सतह से ऊपर की ओर जाएंगे, हवा कम गर्म होते जाएगा, यानी ठंडा होते जाएगा। तो सबसे अधिक गर्म हवा कहाँ होगा, पृथ्वी सतह के नजदीक। पृथ्वी सतह के नजदीक का हवा सबसे गर्म होगा, क्योंकि रेगिस्तान में जो जमीन होता है यानी ग्राउंड होता है वो सबसे अधिक गर्म होता है। तो ग्राउंड के जो जस्ट ग्राउंड के जस्ट ऊपर वाला जो हवा है, ये जो हवा का परत है, ये पहला वाला जो लेयर है, ये सबसे अधिक गर्म होगा। गर्म होने के कारण ये हल्का होगा और ये क्या हो जाएगा, एक विरल माध्यम की तरह काम करेगा। इसके ऊपर का जो हवा होगा, ये सेकेंड लेयर, ये थोड़ा सा इससे ठंडा होगा, तो ये इससे थोड़ा सा सघन होगा।
ठीक है, थोड़ा सा ठंडा होगा, यानी ये भी गर्म होगा लेकिन इससे कम गर्म होगा। मान लो इसका टेम्परेचर है 50 डिग्री सेल्सियस, इसका टेम्परेचर होगा 48 डिग्री सेल्सियस, तो ये थोड़ा सा ठंडा होगा इसके मुकाबले, तो ये थोड़ा सा सघन हो जाएगा। उसके ऊपर का जो हवा होगा वो और ज्यादा ठंडा होगा, तो वो और ज्यादा सघन हो गया, ज्यादा सघन, ज्यादा सघन, यानी अधिक ठंडा हो गया। इसका टेम्परेचर मान लो 40 डिग्री सी है, इसके ऊपर जाओगे तो और ज्यादा सघन होगा, मोस्ट डेंसर। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, हम देख रहे हैं कि ज्यों-ज्यों हम पृथ्वी सतह से ऊपर की ओर जा रहे हैं, हवा का क्या हो रहा है, घनत्व तो बढ़ रहा है, घनत्व तो बढ़ रहा है और हवा का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू भी बढ़ रहा है। जो जो हवा डेंसर होगा, हवा जितना अधिक ठंडा होगा, ठंडा हवा क्या होता है, ठंडा हवा यानी कोल्ड एयर जो होता है वो घना होता है, घना होने के कारण उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अधिक होता है। गर्म हवा जो होता है वो विरल होता है और उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, कम होता है। तो ठंडा हवा, ठंडा हवा, हवा जितना ठंडा होगा वो उतना ज्यादा डेंसर होगा, और जो हवा जितना अधिक डेंसर होगा उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतना अधिक होगा। तो रेगिस्तान में क्या होता है कि पृथ्वी का सतह काफी गर्म होता है, तो जैसे जैसे हम नीचे से ऊपर की ओर जाते हैं हवा का घनत्व भी बढ़ता है और उसका अपवर्तनांक भी बढ़ता है। घनत्व इसलिए बढ़ता है क्योंकि नीचे से ऊपर जाने पर हवा ठंडा होते जाएगा, सबसे नीचे सबसे अधिक गर्म है यानी विरल है, इसके ऊपर थोड़ा ठंडा और ठंडा और ठंडा, यानी हवा का, हवा का ठंडक बढ़ते जाएगा, यानी घनापन बढ़ते जाएगा, और घनत्व तो बढ़ेगा तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ेगा। तो नीचे से ऊपर की ओर क्या याद रखेंगे, डेंसिटी बढ़ता है यानी घनत्व तो बढ़ता है और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी बढ़ता है। जब हम नीचे से ऊपर की ओर जाते हैं, जमीन में नीचे से ऊपर की ओर जाते हैं, तो क्या होता है, हवा का घनत्व और अपवर्तनांक यानी refractive index of the air and density of the air increases. ये आपका जमीन हो गया, ग्राउंड। मान लीजिए दूर में कहीं कोई पेड़ है और एक व्यक्ति है जो इस पेड़ को देख रहा है। यहां पर हवा का कई लेयर है, अभी अभी हमने बताया। नीचे से ऊपर जाओगे तो हवा की डेंसिटी बढ़ेगी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ेगी। जब पेड़ से लाइट निकलता है, यहां से जब रे निकलेगा, कोई वस्तु कब दिखता है, जरा सोच के देखिए। कोई वस्तु तब दिखता है जब उस वस्तु से आने वाली किरणें हमारी आंखों पर पड़ती है, तभी वो वस्तु दिखाई पड़ता है।
तो इस ऑब्जेक्ट से, इस पेड़ से जब लाइट निकल कर इसके आँख पर जाएगा तभी तो ये ऑब्जेक्ट इसको दिखाई देगा। तो यह आदमी जब इस पेड़ को देखेगा तो इस पेड़ से जो भी किरणें निकलेगी वो इसके आँख तक पहुंचेंगी, लेकिन सीधा नहीं पहुँचता है बल्कि टेढ़ा मेढ़ा पहुँचता है। देखिए कैसे पहुँचता है। ये इधर से लाइट निकला, जब ये इस सरफेस पर आएगा तो यहाँ पर ये किससे किसमें जा रहा है, ये डेंसर से किसमें जा रहा है, ये डेंसर से जा रहा है किसमें, रेयरर। सबसे ऊपर का माध्यम सबसे घना है, नीचे जो जो आइएगा तो माध्यम क्या होते जाएगा, विरल होते जाएगा। यहाँ पर अगर आई का वैल्यू, यहाँ देखिए ये जैसे ही डेंसर से रेयरर में जाएगा तो ये नॉर्मल से दूर भागेगा, नॉर्मल से दूर भागेगा। इसको जाना था सीधा, लेकिन ये किधर भाग गया, इधर भाग गया। फिर ये डेंसर है और नीचे वाला रेयरर है, फिर जब लाइट डेंसर से रेयरर में जाएगा तो ये नॉर्मल से दूर भागेगा। ऐसे दूर भागते भागते क्या होता है कि आई का वैल्यू थीटा सी से अधिक हो जाता है। मान लीजिए थीटा सी का वैल्यू है थर्टी डिग्री, मान लीजिए क्रिटिकल एंगल का वैल्यू है थर्टी डिग्री लेट, अभी आई का वैल्यू थर्टी से कम है, मान लीजिए ट्वेंटी डिग्री है, तो आई का मान अभी बीस डिग्री है। तो लाइट जैसे ही आई का वैल्यू थीटा सी से कम होगा, आई का वैल्यू ट्वेंटी डिग्री है यानी थीटा सी से कम है, तो लाइट क्या होगा, दूसरे मीडियम में रिफ्रैक्ट कर जाएगा, यानी आर का मान नब्बे से कम होगा। तो लाइट किससे किसमें जा रहा है, डेंसर से रेयरर में। ध्यान से समझिएगा, ऊपर सघन माध्यम है, नीचे विरल माध्यम है। लाइट जब सघन से विरल में जाएगा और आई का मान थीटा सी से अगर कम है तो यहाँ पर अपवर्तन कोण आर का मान नब्बे से कम होगा। अब ये आई का वैल्यू क्या हो गया, पच्चीस, तो आर का वैल्यू बढ़ गया। आई का वैल्यू कितना हो गया, मान लीजिए चालीस हो गया, यानी थीटा सी से अधिक हो गया। अब लाइट यहाँ पर क्या हो जाएगा, टी आई आर हो जाएगा, यहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट कर जाएगा, रिफ्लेक्ट करेगा। फिर यहाँ पर अब देखो, अब ये रेयरर से किसमें जा रहा है, डेंसर, तो ये लंब की ओर मुड़ेगा, इस सीधा नहीं जाएगा, इधर मुड़ेगा। फिर ये रेयरर से डेंसर इधर मुड़ेगा। तो अंततः लाइट क्या होता है, इस आदमी के आँख तक जो लाइट पहुँचता है ऐसे टेढ़ा होते हुए पहुँचता, ऐसे करके पहुँचता है। एक बार इस डायग्राम को हम फिर से बना के दिखाते हैं कि किस तरीके से लाइट बेंड होता हुआ इस आदमी के आँख तक पहुँचता है। ये लाइट चला, यहाँ पर आई का वैल्यू थीटा सी से कम है, ये डेंसर है, ये जा रहा है रेयरर में, सीधा नहीं जाएगा, नॉर्मल से दूर भाग गया। फिर यहाँ पर ये आई का वैल्यू थीटा सी से कम ही है, तो फिर ये क्या होगा, सीधा नहीं जाएगा बल्कि नॉर्मल से दूर भागेगा, यहाँ पहुंचेगा। यहाँ पर देखिए आई का वैल्यू थीटा सी से अधिक हो गया, क्योंकि हर बार आई का वैल्यू बढ़ते जाता है, जो जो ये नॉर्मल से दूर भागेगा आई का वैल्यू बढ़ते जाएगा। देखिए यहाँ आई का वैल्यू बीस है, आर का वैल्यू 20 से ज्यादा होगा 30, फिर यही आर का मान यहाँ पर आई बन जाएगा, ये दोनों अल्टरनेट एंगल है। फिर यहाँ 30 हो गया, आई का वैल्यू बढ़ गया 30 हो गया, फिर यहाँ पर 40, फिर आई का वैल्यू यहाँ 40, तो आई का वैल्यू बढ़ते आता है। जब आई का मान थीटा सी से अधिक होगा तो वहां पर लाइट का क्या हो जाएगा, टी आई आर, यहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट करेगा, रिफ्लेक्ट करते हुए तब इंसान के आंख पे पहुंचता है। तो जब ये आदमी देखता है तो इसको लगता है कि ये लाइट नीचे से आ रहा है, यानी इस पेड़ से जितना भी लाइट निकलेगा सब इस आदमी के आंख पर कैसे पहुंचेगा, ऐसे टेढ़ा होते हुए पहुंचेगा। और इस आदमी को लगता है कि ये प्रकाश की किरणें कहां से आ रही है, <coughs> नीचे से आ रही है। तो इसको पेड़ का एक प्रतिबिंब नीचे जमीन पर बनता हुआ दिखता है। इस व्यक्ति को लगता है कि ये सारी प्रकाश की किरणें कहां से आ रही है, नीचे से आ रही है, यानी इस व्यक्ति को इस पेड़ का प्रतिबिंब नीचे बनता हुआ दिखता है। इसका मतलब इसको लगता है कि उस पेड़ का प्रतिबिंब नीचे बन रहा है, यानी उसको लग रहा है कि वहां पर पानी है। जैसे आप देखिएगा किसी तालाब के किनारे अगर कोई पेड़ है तो उसका एक स्पष्ट इमेज यानी क्लियर इमेज बनता हुआ दिखता है पानी में। तो उसी प्रकार इस व्यक्ति को भ्रम होता है इस पेड़ का, चूंकि उसको प्रतिबिंब नीचे बनता हुआ दिखता है, उसी प्रकार जैसे कि पानी में किसी पेड़ का प्रतिबिंब बनता है तो उस व्यक्ति को लगता है कि वहां पर पानी है। लेकिन यह व्यक्ति जब यहां पर आता है पानी की तलाश में तो उसको वहां पर केवल बालू ही बालू नजर आता है। इसका मतलब पानी होने का एक भ्रम था। तो इसी घटना को हम मरीचिका कहते हैं। मरीचिका क्या है, एक भ्रम है। रेगिस्तान में हमेशा किसी ऊंचे पेड़ या ऊंची कोई भी चीज है उसके नीचे हमेशा आपको लगेगा कि वहां पर पानी है, लेकिन ये भ्रम होता है, इसी भ्रम को हम मरीचिका कहते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट एप्लीकेशन जो इसका है वो है हीरे का चमकना। हीरा क्यों इतना चमकता है, Brilliance of diamond. Third application है ब्रिलियंस ऑफ डायमंड। हीरे का चमकना। पहला बात याद करिए कि एयर डायमंड इंटरफेस के लिए, एयर डायमंड इंटरफेस के लिए क्रिटिकल एंगल का वैल्यू बहुत कम होता है, 24.4 डिग्री के आसपास। हीरा अधिक चमकता है टीआईआर के कारण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण ही हीरा अधिक चमकता है। एयर डायमंड इंटरफेस, मान लीजिए ये एक हीरा है, हीरे का एक टुकड़ा है। आप देखे होंगे कि हीरे का जो टुकड़ा होता है उसको जो डायमंड कटर लोग होते हैं, जो जौहरी लोग होते हैं, जो हीरे को तराशने का काम करते हैं, वो लोग हीरे को अलग-अलग एंगल पर काटते हैं ताकि उसमें अधिक से अधिक परावर्तक सतह का निर्माण हो सके। हीरा को इतना ज्यादा शार्प एंगल पर, तीक्ष्ण कोण पर, बहुत सारा आप देखिएगा हीरे के अंदर बहुत सारा नक्काशी किया हुआ रहता है, डिजाइनिंग किया हुआ रहता है। ये डिजाइनिंग देने का एक ही मकसद होता है कि वहां पर ज्यादा से ज्यादा पूर्ण परावर्तक सतह का निर्माण कर सके, ताकि जितना अधिक पूर्ण परावर्तक सतह होगा वहां पर लाइट का चमक उतना अधिक बढ़ेगा। ये हीरा का एक टुकड़ा है। इधर कौन सा माध्यम है? हवा, एयर, और अंदर में कौन सा माध्यम है? डायमंड। तो जैसे ही लाइट इसके अंदर घुसता है तो जिस सरफेस पर लाइट पड़ता है वहां पर टीआईआर होगा, और वह टीआईआर होते हुए हमारी आंखों तक पहुंचता है। हमको ये लाइट बहुत ज्यादा, जिस सरफेस से लाइट का टीआईआर होता है वह सरफेस बहुत ज्यादा चमकता हुआ लगता है। इस तरीके से जितना भी इसके अंदर लाइट जाएगा और जिस सरफेस पर टीआईआर होगा वो लाइट हमारी आंखों पर जब पड़ेगा तो वो सरफेस क्या होगा, बहुत ज्यादा चमकता हुआ मालूम देता है। इसीलिए हीरा इतना अधिक चमचमाता है। एक बात याद रखिए, क्रिटिकल एंगल जितना कम होगा, क्रिटिकल एंगल जितना कम होगा टीआईआर उतना अधिक होगा। क्रिटिकल एंगल जितना कम होगा टीआईआर उतना अधिक होगा। इस चीज को एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए इधर है डेंसर मीडियम और इधर है रेयरर मीडियम। मान लीजिए क्रिटिकल एंगल की वैल्यू कम है, मान लीजिए क्रिटिकल एंगल की वैल्यू 24 डिग्री है, कम है। इसका मतलब अगर लाइट को हम 24 डिग्री पर भेजेंगे, 24 पर भेजेंगे तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन का वैल्यू 90 होगा। अगर लाइट को 24 से थोड़ा भी ज्यादा पर भेजेंगे तो फिर टीआईआर होगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा। 25 पर भेजेंगे तो परावर्तित होगा, 26 पर भेजेंगे परावर्तित होगा। यानी 24 से बड़ा और 90 से छोटा, इस बीच में किसी भी एंगल पर भेजेंगे तो फिर यहां पर क्या होगा, टीआईआर होगा। यानी 24 के बाद 25 से लेकर 90 तक टीआईआर होगा। तो अगर क्रिटिकल एंगल 24 है, अगर क्रिटिकल एंगल 24 है तो टीआईआर 24 से बड़ा यानी 25 से 90 तक होगा। अगर क्रिटिकल एंगल की वैल्यू, अगर क्रिटिकल एंगल की वैल्यू 60 डिग्री है तो फिर टीआईआर कहां से कहां होगा, 61 से 90 तक होगा टीआईआर। इसका मतलब क्रिटिकल एंगल जितना कम होगा लाइट के पूर्ण परावर्तित होने की चांस उतनी अधिक बढ़ जाएगी, और क्रिटिकल एंगल जितना अधिक होगा प्रकाश के पूर्ण परावर्तन होने का चांस उतना घटेगा। अब मान के चलिए कि अगर क्रिटिकल एंगल का वैल्यू 80 डिग्री हो जाए, अगर क्रिटिकल एंगल का वैल्यू कितना डिग्री हो जाए, 80 डिग्री, अगर क्रिटिकल एंगल का वैल्यू 80 डिग्री हो जाए तो टीआईआर कहाँ से कहाँ तक होगा? इसका मतलब 80 डिग्री पर जब लाइट जाएगा 80 डिग्री पर, तब आर का मान 90 होगा। अगर 80 से ज़्यादा पर जाएगा तो टीआईआर होगा, 81 पे जाएगा टीआईआर होगा, 82 पर जाएगा टीआईआर होगा, यानी 90 तक टीआईआर होगा, है ना। तो इसका मतलब 80 से बड़ा, 81 से 90 तक टीआईआर होगा। तो उसी लाइट का टीआईआर होगा जो 81 से 90 के रेंज में है। तो यहाँ पर रेंज घट गया, जबकि यहाँ पर रेंज अधिक है। इसका मतलब क्रिटिकल एंगल जितना कम होगा, अधिक से अधिक लाइट क्या होगा, पूर्ण परावर्तित होगा, और जितना ज्यादा लाइट का पूर्ण परावर्तन होगा वह सरफेस उतना अधिक चमकता हुआ मालूम पड़ेगा। जिस सरफेस पर लाइट का टीआईआर होता है वह सरफेस आपको अधिक चमकता हुआ मालूम पड़ता है। हीरे को जब अलग-अलग एंगल पर कटिंग किया जाता है, अलग-अलग एंगल पर, तो ये जितने भी सरफेस हैं, सतह है, ये सभी सरफेस पर क्या होता है, लाइट का पूर्ण परावर्तन होता है। जैसे इस पर लाइट पड़ता है ये पूर्ण परावर्तित होता है और पूर्ण परावर्तित होते हुए हमारी आँखों पर पहुँचता है, तो यह सरफेस आपको क्या लगेगा, चमकता हुआ। इस प्रकार हीरे के अंदर जितना भी सतह होता है उस सतह से जब प्रकाश का पूर्ण परावर्तन होता है तो वह अधिक चमकता हुआ मालूम पड़ता है। आपको हमने बताया था एयर ग्लास के लिए, एयर ग्लास इंटरफेस के लिए क्रिटिकल एंगल 42 डिग्री होता है, एयर वाटर के लिए 49 डिग्री और एयर डायमंड के लिए 24.4 डिग्री होता है, जो कि काफी कम है। तो सबसे अधिक, सबसे कम क्रिटिकल एंगल एयर डायमंड के लिए होता है। हीरा हवा अंतरापृष्ठ के लिए, हीरा हवा, हीरा हवा अंतरापृष्ठ के लिए क्रिटिकल एंगल सबसे कम होता है, इसलिए यहाँ पर टीआईआर होने का चांस सबसे ज्यादा होता है और जितना अधिक टीआईआर होगा उतना ज्यादा वो सरफेस चमकता हुआ मालूम पड़ेगा। तो चलिए, ये तीन एप्लीकेशन था टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का, इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे आते हैं। अगले लेक्चर में हम लोग प्रिज्म स्टार्ट करेंगे जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। तो फिर अगले लेक्चर में मिलते हैं प्रिज्म टॉपिक के साथ। Thank you.